तो कोई नहीं, मैं आपको दिखा देता हूँ अभी फ्यूज़ कैसे ख़राब हो जाते हैं, वो आपको दिखा देता हूँ मैं अभी।
होगा फ्यूज़ उड़ जाते हैं कई बार क्योंकि ओवर लाइट आ जाती है ज़्यादा पीछे से।
तो स्टेयरिंग के जैसे ही नीचे जाएंगे, डैशबोर्ड के नीचे दोस्तों, यहाँ पे आपको जो दिख रहे हैं ये है दोस्तों इसका पूरा फ्यूज़ का मैकेनिज्म।
सो हेलो गाइस, क्या हाल चाल आप सबके। आज मैं बात करने वाला हूँ दोस्तों, आप लोगों की काफ़ी कमेंट्स आ रहे थे कि भाई टाटा नैनो का Fuse box दिखाओ दोस्तों। मेरे पास टाटा नैनो का एल एक्स मॉडल है दोस्तों, और आप इसी तरह से मेरे दोस्तों आप किसी भी कार का चेक कर सकते हो। ज़्यादातर कार के दोस्तों डैशबोर्ड होता है, डैशबोर्ड के नीचे ही होता है Fuse box. टाटा नैनो का दोस्तों ड्राइवर साइड में है, आपको मैं दिखा दूंगा, अभी सारी चीज़ें बताऊंगा दोस्तों कैसे आप चेक कर सकते हो कोई फ्यूज़ ख़राब हुआ है या नहीं हुआ है। उससे पहले कुछ चीज़ें आपको जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जैसे हमारे कार के अंदर बहुत सारे इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट्स हैं, जैसे फ़ैन हो गया, रेडिएटर फ़ैन हो गया, और लाइट्स हो गई दोस्तों, इंडिकेटर हो गया, हज़ार लाइट हो गई दोस्तों, और यहाँ पे हॉर्न हो गया। ऐसे मतलब बहुत सारी इलेक्ट्रॉनिक चीज़ें हैं दोस्तों। उनमें से कुछ चीज़ें हैं जैसे म्यूज़िक सिस्टम का, एसी फ़ैन का हो गया दोस्तों, या हेडलाइट्स का हो गया ऐसी, या हमारे रेडिएटर फ़ैन है पीछे एक तरफ, तो इन सब चीज़ों का दोस्तों कनेक्शन हमारी Fuse box से। अब वो कनेक्शन क्यों दे रखा है दोस्तों, उसके पीछे आपको मैं समझा देता हूँ। Fuse box का काम है, सारी चीज़ें बैटरी से कनेक्टेड होती हैं, आपको पता है। जब हम कार स्टार्ट करके चलते हैं कहीं पे दोस्तों, अब मान लो कोई कंपोनेंट्स ख़राब है, उस पर ओवरलोड पड़ रहा है दोस्तों, जैसे हमारा कोई म्यूज़िक सिस्टम हो गया या, या हमारी रेडिएटर फ़ैन मान लो, वो उसकी लोड दोस्तों ओवरलोड हो रही है बार बार, वो पूरी वायर पे यानी प्रेशर डालेगी, जैसे बैटरी पे हीट कर रही है बैटरी है ज़्यादा, उस पर वायर पे प्रेशर पड़ रहा है दोस्तों, ज़्यादा प्रेशर पड़ रहा है, तो उसकी वजह से मेरे दोस्तों होगा ये आपकी कार के साथ, वो आपकी पूरी वायर को ही फूंक सकती है, यानी पूरी वायर को ही जला सकती है। इसकी वजह से कार में आग ना लग जाए कहीं से, तो ये फ्यूज़ सिस्टम दिया गया है। ऐसे ही हमारी घर के अंदर भी होता है, आपने देखा होगा फ्यूज़ उड़ जाते हैं कई बार, क्योंकि ओवर लाइट आ जाती है ज़्यादा पीछे से, ही लाइट बहुत ज़्यादा आ जाती है, उसकी वजह से दोस्तों हमारे जो Fuse box है वो उस लाइट को झेल नहीं पाता। उसमें अलग-अलग तरह के यहाँ पे डायग्राम दे रखे हैं, अलग-अलग एम्पेयर का अलग-अलग चीज़ के लिए यहाँ पे डायग्राम दे रखा है। अब कोई पंद्रह एम्पेयर का दे रखा है, कोई बारह लिख रहा है किसी पे, किसी पे दस लिख रहा है। इस तरह से अलग-अलग तरह से हर किसी फ्यूज़ का एक अलग मतलब है। कभी भी फ्यूज़ लगा रहे हो दोस्तों, जितने नंबर का फ्यूज़ जहाँ पे लगा है उतने नंबर का ही लगाना चाहिए आपको। मैं इसका डायग्राम आपको दिखा देता हूँ। ये है इस तरह का डायग्राम दोस्तों इसका, और मैं सारी चीज़ें यहाँ पे समझा दूंगा। इसमें जितने भी नंबर लिख रहे हैं दोस्तों, ये सारे नंबर आपको मैं अभी शो करके दिखाऊंगा जो कि हमारे नैनो के अंदर लग रहा है Fuse box. उसमें अलग-अलग कलर के यहाँ पे Fuse box शो होते हैं, यानी फ्यूज़ शो होते हैं मेरे दोस्तों। अलग-अलग तरह के यहाँ पे फ्यूज़ दिखेंगे आपको, अलग-अलग कलर्स के मिल जाएंगे। और एक डायग्राम मैं पूरा आपको दे देता हूँ, ये चार्ट है दोस्तों, इसमें आप देख के किसी भी फ्यूज़ को आप नैनो के, जो कि आपका एल एक्स और सी एक्स मॉडल में दोनों में काम वर्क करेगा, ये दोनों में से किसी का भी हो आप ठीक कर सकते हो। हर एक चीज़ का यहाँ पे दे रखा है दोस्तों, चाहे वो हेडलाइट ही क्यों ना हो, चाहे वो कंप्रेसर का ही क्यों ना हो, चाहे वो रेडिएटर फैन का ही क्यों ना हो, सब का दोस्तों यही है। यानी जब भी वायर पे ओवर प्रेशर पड़ता है, यानी ओवरलोड पड़ता है, उसकी वजह से बीच में जो फ्यूज़ है वो उड़ जाते हैं, यानी टूट जाता है फ्यूज़, और टूटा हुआ फ्यूज़ कुछ इस तरह का दिखता है दोस्तों। जब टूट जाता है फ्यूज़ यानी हमारी लाइट सेफ है, फिर हमको फ्यूज़ वहाँ से चेंज करके उसे ठीक कर सकते हैं आसानी से। अब मैं लेके चलता हूँ आपको सीधे अपनी कार के डैशबोर्ड के नीचे, जहाँ पे आपको Fuse box का पूरा सिस्टम मैं समझा देता हूँ। बहुत से लोगों को चेंज करना नहीं आता है, आपको बता दूंगा किस तरह से चेंज कर सकते हो। यहाँ पे एक चीज़ और मैं आपको पहले बता दूं, इसके अंदर रिले भी होती है दोस्तों। रिले होती है, बड़े कंपोनेंट्स होते हैं दोस्तों जो कार के, जैसे रेडिएटर फैन, एसी का कंप्रेसर वगैरह हो जाता है, तो इनके लिए बड़ी बड़ी रिले दी गई हैं। मैंने आपको बताया कि हर एक कनेक्शन का दोस्तों अलग एम्पियर साइज होता है, अगर उस एम्पियर से ऊपर लाइट चली जाती है तो वो फ्यूज़ टूट जाता है। इसलिए जो हमारी कार के बड़े-बड़े कंपोनेंट्स हैं उनके लिए बड़ी रिले दी गई, यानी बड़ी फ्यूज़ उड़ने की कैपेसिटी दी गई है, उतनी कैपेसिटी से ऊपर चली जाती है तो फ्यूज़ उड़ जाता है दोस्तों। इसी तरह से हमारी बैटरी के अंदर भी फ्यूज़ का कनेक्शन है दोस्तों। अगर बैटरी के अंदर या ओवर बैटरी से कोई ओवर सप्लाई जाएगी या बैटरी के कोई दिक्कत आएगी तो वो भी फ्यूज़ बैटरी के यहाँ से उड़ जाएगा। मैं अभी आपको सारी चीज़ें शो करा देता हूँ, बातचीत बहुत ज़्यादा हो गई तो आपको सीधे अब लेके चलता हूँ जहाँ पे आपको Fuse box दिखाना है। अगर आप वीडियो पे नए हो तो प्लीज़ जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ ही वीडियो को लाइक भी कर लेना है आपको, क्योंकि यहाँ पे टाटा नैनो से रिलेटेड बहुत सारी वीडियोस आती रहती हैं। इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी कमेंट्स हो आपके कमेंट बॉक्स में लिख देना, या कोई और वीडियो से रिलेटेड हो वो भी आप लिख सकते हो। हो सकता है मैं उस टॉपिक पे आपके लिए वीडियो लेके आ जाऊं मेरे दोस्तों। तो अभी चलता हूं आपको लेके Fuse box की तरफ। दोस्तों हमारी बैटरी है, जो बैटरी का यहाँ से दोस्तों दे रखा है, इसमें फ्यूज़ का जो भी सिस्टम है एक यहाँ पे है और एक दोस्तों इसके अंदर है, ठीक है। तो इन दोनों के अंदर यहाँ पे एक रिले ये भी लग रही है दोस्तों। तो ये फ्यूज़ का कनेक्शन दोस्तों यहाँ पे बैटरी का भी दे रखा है, ताकि बैटरी के अंदर कोई ओवरलोड आए या बैटरी से कोई ओवरलोड जाए दोस्तों, वो यहीं पे फ्यूज़ उड़ जाएगा, ताकि आपकी कार में कोई भी प्रॉब्लम ना आए दोस्तों। यानी आपको पता है आग जो लगती थी पहले कार्स में और अब भी लग जाती है, तो ये कुछ फ्यूज़ का ही सिस्टम हो जाता है ज़्यादातर। वायरिंग में अगर आग लग गई दोस्तों तो वो कार के अंदर भी आग लगने के पूरे पूरे चांसेस हो जाते हैं भाइयों। अब मैं लेके चलता हूँ आपको सीधे रिले की तरफ दोस्तों। ये है हमारी, यहाँ पे आपको स्टेयरिंग दिख रही है दोस्तों। स्टेयरिंग के जैसे ही नीचे जाएंगे डैशबोर्ड के नीचे दोस्तों,
यहाँ पे आपको जो दिख रहे हैं ये है दोस्तों इसका पूरा फ्यूज़ का मैकेनिज़्म। तो ये है दोस्तों इसका पूरा फ्यूज़ का मैकेनिज़्म जो यहाँ पे दे रखा है, आपको दिख रहा होगा। ये दोस्तों इसकी रिले है, ये रिले लग रही है ऊपर जो बड़े बड़े कंपोनेंट्स दिख रहे हैं आपको, ये सारी दोस्तों इसकी रिले हैं। और ये है दोस्तों कुछ इसके दे रखे हैं दोस्तों, आपको दिख रहे होंगे ये सारे कंपोनेंट्स जो रंग बिरंगे कलर में दिख रहे हैं। ये है दोस्तों आपके पूरे फ्यूज़ जो छोटे मोटे वायर से कनेक्टेड होते हैं दोस्तों। तो ये इस तरह से दोस्तों आपको दिख रहा होगा। मैं इसका डायग्राम भी आपको समझा दूंगा, डायग्राम भी दे दूंगा, उसमें से आप अच्छे से और समझ सकते हो दोस्तों। ये मेरे कार के अंदर दो रिले चेंज हो सकती हो चुकी है, जो कि एक हमारी कार की हेडलाइट से कनेक्टेड होती है, तो ये रिले होती है दोस्तों। और अगर आपको वीडियो चाहिए इनकी कि रिले कैसे ख़राब हो जाती है, इनको कैसे पता करें ख़राब हो जाती है, तो उसके ऊपर मैं वीडियो लेके आ जाऊंगा। अब यहाँ पे जैसे ये है हमारी रिले पूरी ऊपर दे रखी है बड़ी बड़ी, और ये भी दे रखी है दोस्तों। इनमें पता कैसे चलेगा कि फ्यूज़ ख़राब हो गया है दोस्तों। तो ये यहाँ पे आपको दिख रहा है, ये OBD डिवाइस का है दोस्तों, OBD लगा सकते हो आप यहाँ पे। जैसे ये वाला है, कोई भी फ्यूज़ है, मैं आपको एक निकाल के दिखा देता हूँ। मेरा जो प्लकर है दोस्तों, प्लकर इस तरह से आता है निकालने का, वो दोस्तों प्लकर मेरा गायब हो चुका है यहाँ से। तो अभी मैं एक हाथ से ही निकाल के आपको दिखा देता हूँ दोस्तों। ये निकल तो नहीं रहा मेरे हाथों से क्योंकि मेरे नाखून थोड़े छोटे हैं। आप कहते हो कि भाई हमारे लिए वीडियो लेके आओ जल्दी से, तो मैं भी चाहता हूँ यार वीडियो लेके आऊँ, ये निकल नहीं रहा है दोस्तों। तो कोई नहीं, मैं आपको दिखा देता हूँ अभी फ्यूज़ कैसे ख़राब हो जाते हैं वो आपको दिखा देता हूँ मैं अभी, क्योंकि मैं नेट से फ़ोटो लेके आपको सारी चीज़ें शो कर दूंगा दोस्तों। ये रिले है इसकी, और ऊपर भी देखें कॉम्पोनेंट्स हैं दोस्तों, यहाँ पर रेड रेड दिख रहे हैं आपको, और इधर की साइड से भी देखें तो सारी चीज़ें आपको दिख जाएंगी दोस्तों।
तो अब आ जाती है बारी दोस्तों आपकी, मैंने आपको समझा दिया, अब आपकी बारी है दोस्तों, आपको वीडियो को लाइक करना है, साथ ही साथ दोस्तों हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है दोस्तों, क्योंकि यहाँ पे इस तरह की वीडियोस आती है। आपको हमारी boby g की फैमिली में जोड़ना है मेरे दोस्तों। तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर ले, वीडियो को लाइक कर ले, और Instagram को फॉलो जरूर से करना है मेरे दोस्तों, क्योंकि वहाँ पे आपको कनेक्टेड रहना है मेरे साथ में। कुछ भी लेके आता हूँ मैं सबसे पहले वहीं पे डालता हूँ कुछ चीज़ें जो भी आने वाली होती है दोस्तों, तो आप वहाँ पे कनेक्टेड रहिए मेरे साथ दोस्तों। तो उम्मीद है वीडियो आपको बहुत ज़्यादा अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो दोस्तों लाइक एंड सब्सक्राइब कर लेना है, साथ ही साथ बेल आइकन को भी ऑल पे कर लेना है। मिलेंगे हम इसी के साथ एक नेक्स्ट वीडियो में नई टॉपिक पे, तब तक के लिए मेरे दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम।
Raindrop, drop top, drop top, smoking, no cooking the hot pot. Fucking on your bitch, yeah, that, that, that. Cooking up dope in the crock pot. We came from nothing to something, nigga. I don't trust no.